जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं ललित आपका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल turbo affairs पे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे Chinese Mobile के बारे में। दोस्तों Chinese Mobile सभी के पास हैं, लेकिन इससे क्या खतरा है ये भी आज जान लेते हैं। तो दोस्तों Lithuania एक कंट्री है दोस्तों, ये एक यूरोप में कंट्री है। इसने कहा है अपने देशवासियों से कि Chinese phone जो हैं वो जितनी जल्दी हो सके वो आप अपने पास से हटा दें। तो दोस्तों ऐसा इसने क्यों कहा वो जानते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात तो ये कि ये जो Chinese Mobile हैं इनकी Security कुछ नहीं है, ये कुछ भी कर सकते हैं रिमोटली, अपने पास से ही ये आपका डाटा शेयर कर सकते हैं। ऐसी एक रिपोर्ट आई भी है जिसने कहा है कि ये इनक्रिप्टेड डाटा, जो फ़ोन का यूसेज डाटा है वो एक सिंगापुर में एक सर्वर के ज़रिए भेजता है। ये Xiaomi Mi ten T five G और Huawei P forty five G के बारे में Security फ्लॉ है दोस्तों, ये इसकी कमी है Security में, ऐसा इसने कहा। और हाल ही फिल-, हाल फिलहाल में ऐसी खबर आई है कि जैसे फ्री तिब्बत, तिब्बत दोस्तों एक ये भी एक देश ही है, लेकिन चाइना कहता है कि ये मेरे अंदर है तिब्बत। तो जैसे free Tibet, long live Taiwan, independence, ऐसी कुछ चीज़ें अगर आप टाइप करते हैं इसमें तो वो अपने आप सेंसर्ड कर देगा। ये मोबाइल, Chinese Mobile सेंसर्ड का मतलब ये अपने आप हटा देगा और आपको पता भी नहीं चलेगा दोस्तों। तो ऐसा ही ये आरोप लगाया है और ये हो भी सकता है Lithuania कंट्री ने चाइनीज़ कंट्री के ऊपर और Chinese Mobile के ऊपर। तो दोस्तों यही है। तो दोस्तों अब ये भी जान लेते हैं कि Lithuania की कैपिटल क्या है, क्या करंट, क्या है इसकी करेंसी है दोस्तों। Lithuania दोस्तों एक यूरोप में कंट्री है और इसकी कैपिटल है विलनियस, इसकी करेंसी है लुथेनियन लितास, इसे याद रखिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।